आप सभी का स्वागत है। आप सभी को पता है कि कुछ सेंटर्स पे RE-NEET एग्जाम होना है, जिसको लेकर एनटीए की तरफ से एक ऑफिशियली नोटिस जारी किया गया है। यहाँ पे एनटीए डायरेक्टर जनरल सर, और यह जो नोटिस है, एक सांसद है हनुमान बेनीवाल जी, इन्होंने अपने ट्विटर अकाउंट पे इस नोटिस को शेयर किया है और कुछ न्यूज आर्टिकल्स को भी शेयर किया है। इसके बारे में आप सभी को डिटेल इंफॉर्मेशन दे देता हूं, तो शुरू करते हैं। और हाँ, आप सभी स्टूडेंट्स चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और टेलीग्राम ज्वाइन कर लें, लिंक दे रखा है, ताकि आप सभी को काउंसलिंग के अंतिम राउंड तक मैं गाइड करूं। तो इस नोटिस में बताया गया है, मैं आप सभी को डिटेल में पहले समझा देता हूं। जब प्रॉब्लम्स क्रिएट हुए थे 17 जुलाई को जो NEET एग्जाम हुआ था, उसके बाद एक कमेटी बनाया था एनटीए ने। वो कमेटी ने सिफारिश किया है एनटीए को, और यहां पे लिखा हुआ है प्रॉपर, और ministry of health and family welfare के अप्रूवल के बाद एनटीए ने इस नोटिस में बताया है कि 6 सेंटर्स पे री एग्जामिनेशन हो सकता है। अब कुछ स्टूडेंट्स ये पूछेंगे कि भैया ये नोटिस ऑफिशियल वेबसाइट पे नहीं जारी किया गया। हाँ, ऑफिशियल वेबसाइट पे आज से कल तक जारी कर दिया जाएगा, ये ऑफिशियल ही है। मैं आपको बता दूं कि इसमें एग्जामिनेशन डेट अभी मेंशन नहीं है कि एग्जाम कब होगा, लेकिन मुझे इतना लग रहा है कि जो एनटीए ऑफिशियल वेबसाइट पे नोटिस जारी करेगा उसमें प्रॉपर डेट के साथ जारी करेगा। और जैसे आप सभी को पता है कि नेशनल टेस्टिंग एजेंसी ने ऑफिशियली नोटिस जारी करके बता दिया है कि आंसर की और OMR सीट कब जारी किया जाएगा, 30 अगस्त को जारी किया जाएगा और NEET का रिजल्ट 7 सितंबर को। तो कुछ स्टूडेंट्स पूछेंगे कि NEET का रिजल्ट का डेट भी आ गया है तो ये एग्जाम कब होगा, तो मे बी उसके पहले जरूर कंडक्ट कर लेगा नेशनल टेस्टिंग एजेंसी इन 6 सेंटर्स पे। इसका भी बहुत जल्द नेशनल टेस्टिंग एजेंसी नोटिस जारी करके डेट जारी कर देगा। और कोई भी नोटिस आता है तो मैं आप सभी को बता दिया, जो भी ऑफिशियल नोटिस था मैंने आपको बता दिया। ये 6 सेंटर्स पे एग्जाम होना है और इन 6 सेंटर्स पे अगर किसी स्टूडेंट्स का एग्जाम पड़ा हुआ था और वहां का एग्जाम रद्द कर दिया गया तो आप अपने आप को तैयार रखें। जैसे ही डेट आता है मैं आपको बता दूं, ये सांसद है, इन्होंने ट्वीट प्रॉपर किया है, उन्होंने बताया कि लगातार प्रयासों के बाद नागौर संसदीय क्षेत्र के कुचामन सिटी में स्थित सेंट पॉल स्कूल में आयोजित हुई NEET 2022 परीक्षा रद्द कर दी गई है और इस परीक्षा का पुनः जल्द पुनः ही जल्द ही पुनः आयोजित किया जाएगा। प्रॉपर इन्होंने दिया है। तो मैं आप सभी को बता दूं कि बहुत जल्द RE-NEET एग्जाम होगा। जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन था मैंने आप सभी को बता दिया। तो 6 सेंटर्स पे री एग्जामिनेशन हो सकता है। चलो अभी इतना ही, मुझे इतना ही आप सभी को बताना था। आ, मिलते अगले वीडियो में।